हेलो दोस्तों r saifi यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो आप जो हमारे हाथ में ये tools देख रहे हैं, बहुत ही कमाल का tools है और इसका पहले काफ़ी कारीगर इस्तेमाल करते थे और ये लकड़ी में काफ़ी अच्छे अच्छे डिजाइन कारीगर बना दिया करते थे। लेकिन आज के समय में नब्बे प्रतिशत कारीगरों को इस tools के बारे में कोई जानकारी नहीं है, क्योंकि इसकी जगह जो आधुनिक मशीनों ने ले ली है। और क्या है ये tools, हम इसको आपको असेंबल करके दिखाते हैं, उसका क्या इस्तेमाल है, चलिए हम आपको बताते हैं। तो सबसे पहले तो हम देखिए ये इसके पार्ट्स हैं बहुत सारे, आप देख रहे होंगे इसमें अधिकतर जो है लकड़ी के पार्ट्स हैं, लोहे के पार्ट्स के नाम पे सिर्फ एक ये पतली सी पत्ती है और इस पत्ती का भी हम इस्तेमाल आपको बताएंगे। और ये आप देख रहे होंगे टेक है जो लगभग सिक्स एम एम की होगी और ये सिक्स एम एम के साथ साथ बारह एम एम तक में आती हैं। चलिए हम इसको असेंबल करके दिखाते हैं। तो इसको असेंबल करने के लिए जैसे इस तरीके से पहले टेक लगा दिया करते थे और फिर ये एक पच्चा टाइप की होती थी, इस तरीके से लगा दिया करते थे इसमें, और इसको हथौड़ी की मदद से टाइट कर लिया जाता था। और इसमें एक चीज़ और भी ध्यान रखा जाता था, जब भी ये टेक लगाई जाती थी तो इस पत्ती के सेंटर में ही बराबर बांटा जाता था इसको, जैसे कि आप देख रहे होंगे इस तरीके से इसके सेंटर में दोनों तरफ को बराबर बांटा जाता था। उसको बढ़िया तरीके से टाइट करने से पहले ये देख लिया जाता था, ये पत्ती से थोड़ी सी तेक बाहर निकालेंगे ताकि आप तब भी इसका इस्तेमाल करें तो ये बात थोड़ी बाहर हो और लकड़ी की कटाई कर दे बढ़िया तरीके से। और बाकी की चीज़ें भी हम असेंबल करके दिखाते हैं। तो ये दो इसके जो ये पार्ट्स होते थे, इन पार्ट्सों को इस तरीके से, और जैसे कि आप देख ही रहे होंगे हमारे इस रंधे की कंडीशन देख के आपको लग ही रहा होगा ये बहुत पुराना है। इस रंधे का इस्तेमाल मेरे दादाजी करते थे अपने काम में। और ये जो दो पच्चर हैं ये आप देख रहे होंगे खांचे टाइप के हैं, इन पच्चरों को इसमें टाइट करने के लिए फंसा दिया जाता था। इनको फंसाने के बाद अब इसका यूज किस तरीके से करा जाता था, हम एक लकड़ी पे आपको इसका डेमो करके दिखाते हैं। तो आप देखते होंगे कि आप कभी भी चौखट वगैरह बनती है तो एक फ्रेम जो होती है, फ्रेमों में बीच में हल्की सी झिरी लगाई जाती थी dila या प्लाई अंदर को डालने के लिए। लेकिन आज के दौर में अगर देखा जाए तो कारीगर बड़ी आसानी से रूटर मशीन से हर साइज की झिरी बड़ी आराम से लगा देते। लेकिन पहले के जो कारीगर है इसका इस्तेमाल करने में बहुत मेहनत लगती थी। अगर देखा जाए तो तकनीकी हिसाब से कारीगरी काफ़ी बेहतर थी hand tools के हिसाब से। तो जब भी इसमें झिरी लगानी होती थी तो इसमें इसको इसके हिसाब से सेट कर लिया जाता था। जैसे कि हमारी लकड़ी है, लकड़ी में इसको जैसे सेंटर में हमने झिरी लगानी है तो इस हिसाब से इस चीज़ को साइड से कितना रखना है उस हिसाब से एडजस्ट कर लिया जाता था। उसको एडजस्टिंग करने के साथ साथ इसको एक चीज़ का ध्यान और रखा जाता था कि इसके ये दो सिरे जो होते हैं ये बिल्कुल बराबर रखें ताकि हमारा ये रंधा चलने में फंसे नहीं। अगर ये थोड़ा सा भी अगर एक तो हिस्सा इसका कामयाब ज़्यादा होगा तो ये चीज़ जो है काम करने में फंस जाती थी। तो इस चीज़ का भी ध्यान रखा जाता था कि ये चीज़ें दोनों बराबर रखी जाएँ। और उसके बाद इसको सेट करने के बाद इसको टाइट कर लिया जाता था पच्चरों को। उसको टाइट करने के बाद हम इसका जो है थोड़ा सा इस्तेमाल आपको करके दिखाते हैं। तो इसका इस्तेमाल करने के लिए अगर देखा जाए तो इसमें आप देख रहे होंगे दो डंडे हैं, तो इसमें अकेले अगर आप इसका इस्तेमाल करें तो अकेले में बहुत ताकत लगती है। तो इसे इस्तेमाल जो है दो लोग करते थे। और इसका इस्तेमाल करने के लिए आपने देखा होगा इस तरीके से अब इसका हम और इस्तेमाल करके दिखाते हैं, लेकिन काफ़ी पुराना है तो इसकी तेग जो है धार मांग रही है। हमने डेमो के तौर पे आपको दिखा दिया है। ये देखिए, ये इस तरीके से आपको आधा इंच तक झीरी आराम से बैठा दिया करती थी। ये आधा इंच की गहराई जैसे आप आजकल रूटरों में बैठाते हैं, आधा इंच की प्लाई है दिले डालने के लिए आधा इंच की झीरी लगाते हैं या दो सूत की झीरी लगाते हैं, ये आधा इंच गहराई इसकी आराम से बैठ जाया करती थी और काफ़ी मेहनत लगती थी। और देखा जाए आज के समय पर रूटर की मदद से ज़्यादा देर में झीरी लग जाती है, लेकिन पहले के कारीगर अगर देखा जाए तो काफ़ी मेहनत करते थे, उन्हें एक एक दरवाजे में झीरी लगाने में घंटों लग जाते थे। ये काफ़ी बेहतर hand tools है और ये लगभग अब देखा जाए तो ये एक शो पीस बन के रह गया, लेकिन देखने में अगर देखा जाए तो ये कारीगरों की अगर दुकान पे रखा हो तो दुकान की शोभा बहुत बढ़ाता है, वो बहुत बढ़िया लगता है देखने में। तो इसको बोलते हैं झीरी का रंदा। झीरी का रंदा इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये पतली सी ये झीरी मारने के में इस्तेमाल किया जाता था। और इस tools की जानकारी आपको कैसी लगी और आप किस tools के बारे में जानना चाहते हैं और हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। आज की वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। Thank you for watching.